नमस्कार डेरी डेरी न्यूज में आपका स्वागत है रानी मुखर जी की फिल्म हिच्की ने अपने कॉंसेप्ट और कंटेंट को के दम पर घरेलू बॉक्स ओफिस पर हफते के समाने दिनों में भी बढ़िया कलेक्शन किया है फिल्म में रानी मुखर जी के काम की तारिफ की जा रही है सिधार की मनोत्रा के निर्देशन में बननी रानी मुखर जी की फिल्म हिच्की ने घरेलू बॉक्स ओफिस पर इस अब दे लगता दो गरोर से जादा का कलेक्शन किया है जो इस बात का संकेत है कि दर्शकों ने इस फिल्म को पसंद कर लिया है अब फिल्म का नेट इंडिया कलेक्शन 22 करोर 17 लाख रुपे हो गया है लगब 20 करोर रुपे की लागत में बनी यह फिल्म भारत में 9-6 स्क्रीनिंग्स पर रिलीज हो गई थी माना जा रहा है कि हिचकी पहला हफता पूरा होने तक 25 करोर का कलेक्शन कर लेगी लेकिन फिल्म की वीकेंड में पहले की तरह कलेक्शन मिलने की उमीद नहीं है इसकी वज़ाए कि शुक्रवार को रिलीज हो रही टैगर शॉप की दिशा पटानी की बागी टू यह फिल्म देश भर में 3500 से अधिक स्क्रीनिंग पर रिलीज हो जाएगी और मार्केट में फिल्म कहे चर्चा भी जोरदार ढंग से हो रही है ऐसे में राने की हिचकी को माउथ पब्लिसिटी के जरीए ही फायदा मिल सकता है बताते चले की हिचकी एक ऐसी टीचर की कहानी है जिसे बोलने में दिक्कत है लेकिन फिर भी वह क्लास में बदमाज बचों को दुधाने की चुनौती स्विकार्ती है रानी के इस रोल को बक्खुभी निवाया है वही दूसरी और राजे देवगन की एक्चन थ्रिलर फिल्म ब्रेड ने गरेलो बॉक्स ओफिस पर दूसरे हफते में अपना प्रदशन ठीक ठाक जारी रखा है रेड की बजट लगबग सार से पैसट करोर रूपे बताया जाता है